हेलो दोस्तों, स्टॉक इन्वेस्टिंग और क्रिकेट बहुत हद तक एक समान जैसा होता है। स्टॉक इन्वेस्टिंग में हमारा एक्सपेक्टेशन होता है जल्दी से जल्दी स्टॉक मल्टी बैगर बने, पैसा जल्दी से जल्दी बने, ज़्यादा से ज़्यादा बने। और क्रिकेट में ही आजकल आईपीएल की सीजन चल रही है, बिल्कुल आपकी जो फेवरेट टीम है आपका एक्सपेक्टेशन रहेगा कि आपकी टीम फोर मारे, सिक्स मारे, मैच को जल्दी से जल्दी जीते, ये एक्सपेक्टेशन रहती है। लेकिन कुछ रियलिटी भी बीच में आ जाती है और वो है कि प्लेयर्स आउट भी हो जाते हैं। आप एज ए फैन बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि जो प्लेयर है वो आउट हो जाए, आउट हो जाते हैं, ये होता भी है। तो कहीं ना कहीं जब हम इन्वेस्टिंग करते हैं और जब हम अपना अपसाइड देखते हैं तो वो जो डाउनसाइड वाला जो पार्ट है या जो आउट हो जाने वाला पार्ट है उसको कहीं ना कहीं हम नज़रअंदाज कर देते हैं। और उसके लिए जब हम लाइफ की बात करते हैं तो एक सॉल्यूशन है और वो है Term insurance का सॉल्यूशन है। लास्ट तक देखिएगा, बहुत सारे मैं कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूं Term insurance को लेके। सबसे इंपॉर्टेंट है हमको हमारा जो डाउनसाइड है उसको प्रोटेक्ट करना है। यहां पर सपोज कोई आपकी फैमिली है और आपको कुछ हो जाता है, कोई नेगेटिव इवेंट हो जाती है, तो आपकी फैमिली तो आपके ऊपर पूरा डिपेंडेंट है। और इस केस में उन जो भी पैसा घर में आ रहा है, चाहे वो सैलरी से आ रहा है या बिजनेस से आ रहा है, वो पूरी तरीके से वो पैसा आना बंद हो जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो सोचिए आपकी फैमिली पर किस हिसाब से एक खराब या मैं कहूँ नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। और इसको term insurance as a solution आप मान सकते हैं। यहाँ पर सिंपल है, जो भी इंश्योरेंस कंपनी है उसको हर साल कुछ पैसे आपको देने पड़ते हैं और एक टेन्योर तक पैसे देने पड़ते हैं और कुछ ऐसी इवेंट हो जाती है, नहीं बिल्कुल होनी तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो जो भी कुछ भी जितना का भी आपने इंश्योरेंस लिया हो, पचास लाख, एक करोड़, पाँच करोड़, तो उतना पैसा उनको मिल जाएगा। बट एक्सपेक्टेशन यही है कि यहाँ पर आपको कुछ नहीं हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये आपकी फैमिली को तो सुरक्षित रखेगा ही और आपको एक बड़े स्ट्रेस से भी दूर रखेगा। आपको स्ट्रेस में नहीं जीना है और ये स्ट्रेस फ्री होने की एक छोटी सी बिल्कुल कीमत है। और इस पर awareness अनफॉर्चुनेटली बहुत ही कम है और इस सीरीज में हम और ज्यादा एग्जांपल्स लेंगे। अगली चीज, अब इंश्योरेंस के बारे में मैं बात कर रहा हूं, Term insurance के बारे में मैं बात कर रहा हूं। अब यहां पर कितना का आप इंश्योरेंस ले, एक करोड़, दो करोड़, पांच करोड़, तो यहां बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमको आपकी वैल्यू पता होनी चाहिए। लेकिन क्या एक ह्यूमन की वैल्यू क्या बहुत आसान है पता कर पाना? शायद इतना आसान नहीं है। लाइफस्टाइल अलग होती है, हर इंसान अलग होता है, लेकिन कुछ थंब रूल्स होते हैं। कुछ थंब रूल्स कहते हैं कि जितनी भी आपकी इनकम है उसका 10 से 15 गुना एटलीस्ट इंश्योरेंस होना चाहिए। बट कुछ जगह में ऐसा भी कहा जाता है 15 से 20 गुना होना चाहिए। तो इसीलिए एक्सपर्ट्स की सलाह यहाँ पर बहुत जरूरी है, क्योंकि एक्सपर्ट्स क्या होता है कि आपके लिए वो प्लान बना देते हैं, वो एक इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे एक बार मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, समझ लीजिए आपका महीने का खर्चा पचास हजार है, दैट मीन्स साल का खर्चा छह लाख है। तो एक करोड़ रुपया का अगर आपने प्लान लिया तो छह परसेंट की एफडी जो है छह लाख रुपया आपको कमा के देगी। तो उस हिसाब से तो बिल्कुल कैलकुलेशन फिट बैठ जा रहा है। लेकिन छह लाख, छह लाख, छह लाख, पांच साल के बाद भी छह लाख, दस साल के बाद भी छह लाख, तो हमारा इनेमी एक इन्फ्लेशन करके भी है, तो चीज़ों के दाम भी बढ़ते हैं। तो समझ लीजिए आपने डेढ़ करोड़ का आपने प्लान लिया या दो करोड़ का प्लान लिया तो आपके लिए यूजफुल होगा। तो ये सब जस्ट कुछ रैंडम ऑब्जर्वेशंस हैं और यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं एक जो एक्सपर्ट है वो आपको हेल्प कर सकता है, जिसके बारे में मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताने वाला हूं। अब कहां से खरीदना है, और ये मेरे साथ भी पर्सनल एक्सपीरियंस हुए हैं। मैं, आ, मैं जब Term insurance जब खरीद रहा था कुछ सालों पहले, तो जब भी किसी वेबसाइट में मैं ऑनलाइन जब जा रहा था, ऑनलाइन को मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, तो ऑनलाइन में जा रहा था तो एक पुश आता है, और ये जो पुश का मतलब है कि आपको फ़ोन आते रहते हैं। आपने एक बार नंबर दे दिया, आपको कॉल आते रहेंगे कि आप, आप लीजिए लीजिए, आज ही लीजिए, आज ही ऑफर है। अब ये जो पुशी वाला जो पार्ट है ना, यहाँ पर प्रेशर में मैं आ जाता था, और ये होता ही है। और ऑफलाइन में भी मेरे बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जिन, जिनका ऐसा एक्सपीरियंस रहा हुआ है कि नेबरहुड, घर के पास कोई अंकल है और वो अंकल कुछ ऐसा करके बेच देते हैं जिनके बारे में हमको पता ही नहीं होता है। Term insurance नहीं, वो कुछ और ही पॉलिसी बिक, बिक जाती है और आप कुछ कर भी नहीं सकते, बिल्कुल रेस्पेक्टेड अंकल होते हैं। तो ये सब कुछ चीजें हैं, स्पैम कॉल बहुत आते रहते हैं, तो इसीलिए ये पुश से दूर रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक, ये एक इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है, लेकिन ये जो पुश वाला जो कल्चर है कहीं ना कहीं इस चीज को डाइल्यूट कर देता है। तो यहां पर मैं ditto insurance को आपके सामने इंट्रोड्यूस करूंगा, जहां पर बिल्कुल स्पैम फ्री एडवाइस है। मतलब आपकी प्रॉब्लम है, आप कंसल्ट कीजिए, फ्री में कंसल्ट कीजिए, जो एक्सपर्ट्स हैं वो आपको सॉल्यूशन देंगे और आपको बताएंगे कि आपके लिए कौन सी पॉलिसी सही है या नहीं है। तो ये डिट्टो की वेबसाइट है जो आप देख सकते हैं, ये ज्वाइन ditto डॉट इन करके, और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दी हुई है। आपको सिंपल कुछ नहीं, आपको बिल्कुल प्रेशर में काम नहीं करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप सूटेबल टाइम जो है, जो भी एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ सूटेबल जो भी आपका टाइम रहेगा उनके साथ आप आप फिक्स कर सकते हैं एक्सपर्ट्स के साथ। और आप जब अपना टाइम जो फिक्स कर देंगे उसके बाद डिट्टो में आप बात कर सकते हैं जो भी एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ। ये जैसे है आपको, और दूसरी चीज है जो दूसरे जो प्रोडक्ट्स होते हैं जिसमें बहुत हद तक मिसगाइड किया जाता है, तो यहाँ सिर्फ फोकस हेल्थ इंश्योरेंस और Term insurance पर ही है। आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन चुन सकते हैं, हेल्थ या Term insurance, और आप बात कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, बात कर दिया, आपकी डिटेल्स उनके पास गई, तो आपको वो स्पैम कर करके वो कॉल या फिर मेल वो नहीं करेंगे। वो एक सबसे यूनिक चीज है और ज़ेरोधा ने इनको बैक किया हुआ है और एक यूनिक चीज है। तो इसीलिए मुझे ऐसा लगा कि ये एक इंफॉर्मेशन आपके पास बिल्कुल पहुंचनी चाहिए। सिर्फ एक्सपर्ट्स के पास जाइए, कॉल बुक कीजिए और इनफैक्ट ये वीडियो देख के अगर आप जा रहे हैं तो मुझे कमेंट्स में आपका एक्सपीरियंस जरूर बताइए, क्योंकि ये हमारी भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि आपका एक्सपीरियंस अच्छा हुआ या खराब हुआ है, ये एक आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगली चीज, जब हम Term insurance के बारे में बात कर रहे हैं तो पॉलिसी ड्यूरेशन के बारे में भी समझिए। अब पॉलिसी ड्यूरेशन का मतलब ये नहीं है कि आपकी उम्र 80 साल है तो आप 80 साल की पॉलिसी लीजिए, नहीं, ऐसा नहीं होता है। जब तक आप, आपके बच्चे आप 20 साल के होंगे तब तक आपकी उम्र 60 साल की हो जाएगी, समझ लीजिए, या उससे ज्यादा या उससे कम ही कम ही रहेगी। तो इंपॉर्टेंट रहता है Term insurance में कि एंड तक बिल्कुल 80, 90, 100 साल तक पॉलिसी लेना ऐसा कुछ जरूरी नहीं, इसमें तो प्रीमियम बढ़ता है। जरूरी है कि आपके बच्चे, समझ लीजिए आपके स्पाउस, जब आपकी उम्र 55, 60 जबकि जब भी होगी वो कमाना शुरू कर देंगे, या जो आपके जो स्पाउस है और आपके पास एक अच्छी खासी इनकम हो जाएगी, तब आपको पॉलिसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो जैसे समझ लीजिए आपने 1 करोड़ की पॉलिसी ली, फ्यूचर में यही 1 करोड़ की वैल्यू समझ लीजिए 4 करोड़ है और 15-20 साल का समय है, उसके पास आपने इनकम कमा लिया है, तो फिर शायद पॉलिसी की भी जरूरत नहीं है। तो इन सब चीजों में जो एक्सपर्ट्स हैं वो आपको गाइड कर सकते हैं, ठीक से गाइड कर सकते हैं। इसीलिए पॉलिसी टर्म में भी बहुत मिस मिसकंसेप्शन होते हैं कि नहीं हमको 80 साल तक लेना है या 85 साल तक लेना है। नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आप 60 साल तक लीजिए, 55 साल तक, जो मतलब जब तक आप, आप रिप्लेस जो एक तरीके से आपको जो इनकम है एक तरीके से वो आपको रिप्लेस कर सकती है, वो एक आपके लिए एक आइडियल पॉलिसी ड्यूरेशन बन सकती है। बाद में 55-60 साल के बाद समझ लीजिए आपको जो भी इनकम है, बच्चे कमा रहे हैं या आपके पास अच्छी खासी इनकम है, तो शायद पॉलिसी की उतनी ज़रूरत भी नहीं पड़े, तो एक्सपर्ट की सलाह वहाँ पर आप ले सकते हैं। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपने एक्सपीरियंसेस जरूर शेयर कीजिएगा। एटलीस्ट आप पॉलिसी ले नहीं ले वो सेकेंडरी बात है, लेकिन आपकी फैमिली को सिक्योर करे और उसके लिए एक्सपर्ट सलाह ले, वो प्राइमरी बात है, इंपॉर्टेंट बात है। एक्सप्लोर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you very much दोस्तों।